नमस्कार, स्वागत है आपका Zee Business पर। आपके साथ मैं हूं नेहा आनंद। हम लगातार आपके इस चहेते चैनल पर नए साल की स्टॉक पिक्स तो लगातार दे ही रहे हैं, लेकिन आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एकदम खास नया स्पेशल शो। अगर आप Mutual Funds में निवेश करना चाहते हैं तो किस कैटेगरी के funds में आपको पैसे लगाने हैं, किस सेक्टर से जुड़े funds पर आपको फोकस करना है जहां तगड़ा रिटर्न मिलेगा, इन सारे सवालों के जवाब आज आपको मिलेंगे। और इन सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ है none other than Zee Business के मैनेजिंग एडिटर Anil Singhvi. हम अनिल जी से समझेंगे उनके पसंदीदा funds के बारे में। आइए करते हैं शुरुआत हमारे शो की, नए साल के नए funds. तो चलिए करते हैं शुरुआत हमारी इस खास पेशकश की, नए साल के नए funds. सर, नए साल के नए funds, नया साल आ चुका है, आपको क्या पसंद आ रहा है?
देखिए, मेरे को सबसे पहले तो इस फंड, ये जो Mutual Fund में इस साल कहाँ और कैसे पैसे लगाए, इसकी रिसर्च करना बड़ा पसंद आया है।
अच्छा,
क्योंकि आमतौर पर हमारी रिसर्च मार्केट पर रहती है, हर रोज़ मार्केट का ट्रेंड क्या है, मार्केट के छोटे और बड़े ट्रेंड, डेली ट्रेंड्स भी और कुछ बड़े ट्रेंड मार्केट में जो बन रहे हैं वो भी हम पकड़ने की कोशिश करते हैं।
स्टॉक्स पे रहती है।
स्टॉक्स पर हमारी हर रोज़ रिसर्च रहती है, लेकिन कई बार जब हमें, मैं देश भर में घूमता हूँ, लोग मिलते हैं, कहते हैं कि आप हम कैसे पैसे लगाए, तो हम कहते हैं नहीं समझ आता, Mutual Fund में लगा लो, है ना, ज़्यादा बेहतर है।
हाँ,
तो बोलते हैं आप बोलते तो हो Mutual Fund में लगा लो, लेकिन कौन से Mutual Fund में लगाएं, तो ये ये बड़ा मुश्किल काम है।
कहाँ?
तो बोले ये भी तो समझाओ। तो हमने सोचा कि चलो इस साल की शुरुआत में आपको पिक ऑफ द ईयर और बाकी सारे स्टॉक्स तो ढेर सारे मिल रहे हैं, कि उन्हें Mutual Funds भी आपको ऐसे मिले जो आपके काम आते हुए दिखे।
बिल्कुल
तो अब सबसे पहले तो यह है कि Mutual Funds में मुझे क्या पसंद है, जो आपने सवाल पूछा वो मैं आपको बता दूं। सबसे पहले 2024 में जो भी फंड आपको सेलेक्ट करना है, एक चीज़ समझिए कि हर एक फंड का सिलेक्शन इंडिविजुअल होता है, है ना।
करेक्ट,
स्टॉक सिलेक्शन में आपको ज़रूरी नहीं कि बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़े कि मैं कौन सा लूँ कौन सा ना लूँ, कम फ़र्क पड़ता है। लेकिन Mutual Fund सिलेक्शन में ये ज़्यादा ज़रूरी कि आप अपने फाइनेंशियल गोल के हिसाब से क्या खरीदना चाहते हैं, ठीक है।
परफेक्ट।
तो पहले आपको अपना डिसाइड करना है कि मेरा टारगेट क्या है, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, मेरा उद्देश्य क्या है, वो समझिए। मुझे एक साल के लिए पैसा डालना है, तीन साल के लिए डालना है, पाँच साल के लिए डालना है, दस साल के लिए डालना है, ये समझिए। तो और उसके हिसाब से आपकी रिस्क लेने की कैपेसिटी क्या है और टाइम होराइजन कितना है, कितने कितने आप रिस्क ले सकते हैं। कम रिस्क वाला फंड चाहिए, ज़्यादा रिस्क वाला चाहिए, और समय आपका साल दो साल के लिए चाहिए, पाँच सात साल के लिए चाहिए। ये चीज़ आपको इंडिविजुअली डिसाइड करनी है और उसके बाद आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन सी कैटेगरी सूट करेगी।
ठीक है,
अब मैं इन जनरल बता रहा हूँ, कि क्या अच्छा रह सकता है 2024 में।
ओके।
तो अभी का जो बाजार का मूड माहौल है, लाइफ टाइम हाई के आसपास हम ट्रेड कर रहे हैं, लगभग सारे इंडेक्स लाइफ हाई पर हैं।
हम्म।
इस वक्त आपके लिए फ्लेक्सी कैप फंड सबसे ज़्यादा फायदेमंद हो सकते हैं।
ओके।
ये इक्विटी funds हैं। फ्लेक्सी कैप जैसा नाम से पता चलता है, फ्लेक्सिबल कैपिटल, यानी कि इसमें large cap, mid cap, small cap सबका मिश्रण होता है।
फ्लेक्सिबल है।
ये आपके लिए सबसे बेस्ट है। एक दूसरा जो फंड सबसे बढ़िया है वो है डेट और इक्विटी के मिक्स वाले।
अच्छा।
अब आप सोचेंगे ऐसा क्यों? इक्विटी तेजी में है ही और अभी भी रहने वाली है, ऐसा सबको लग रहा है, लेकिन ये साल डेट फंड के लिए भी बहुत अच्छा हो सकता है। पूछिए क्यों?
क्यों?
उसका रीजन यह है कि इस साल ब्याज दरें घटने की उम्मीद है, अमेरिका में भी और हमारे यहाँ भी।
करेक्ट, हमारे यहाँ भी।
और जैसे ही ब्याज दरें घटेंगी आपके बॉन्ड यील्ड्स नीचे आएंगे, बॉन्ड यील्ड्स नीचे आएंगे यानी कि बॉन्ड के प्राइसेस बढ़ेंगे, और बॉन्ड के प्राइसेस बढ़ने का मतलब है कि डेट फंड में अगर आप पैसा लगा रहे हैं, फिक्स इनकम में आप पैसा लगा रहे हैं, तो उसके रिटर्न्स आपके बढ़ेंगे। करेक्ट। सो इसलिए इस साल मुझे डेट और इक्विटी के मिक्स वाले ऐसे फंड जिनमें दोनों हैं, ये ज़्यादा फंड।
दोनों का फायदा मिले।
तो दो, एक आप प्योर इक्विटी इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए वो फंड लेना है जो फ्लेक्सी कैप फंड है, जिसमें सभी तरह की इक्विटी हो, चाहे तो फ्लेक्सी कैप ले लें, चाहे डाइवर्सिफाइड इक्विटी फंड ले लें, दोनों में से कोई भी ले लें।
जी। ठीक है, ठीक है,
और अगर आप थोड़े भी कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं और आप चाहते हैं कि इक्विटी भी हो डेट भी हो, तो आपको लेना है डेट और इक्विटी के मिक्स वाले फंड। अब ये आपके लिए। अब पैसा लगाना कैसे, ये तो मैंने बता दिया दो तरह के फंड, इसको लगाने के दो ही तरीके हैं।
करेक्ट, हम्म,
पहला तरीका तो ये कि आप मंथली SIP कर लें, हर महीने पैसा डालते रहें,
सबसे आसान, ठीक है,
आसान काम है। दूसरा तरीका ये कि आप थोड़े एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, मंथली SIP में तो दिमाग ही नहीं लगाना, मेरी तारीख फिक्स है, मेरा पैसा फिक्स है, जाएगा जाएगा बस, है ना।
वो पैसा कटता जाए,
दूसरा ये कि नहीं, मेरे को थोड़ा सा मज़ा आता है कि मार्केट ऊपर नीचे हो रहा है, क्या हो रहा है, तो मैं थोड़ा अपना दिमाग लगाऊं, करेक्ट। तो ऐसे सिचुएशन में आप एक काम करिए, हर दो परसेंट निफ्टी का फॉल आता है, वो आपको पैसा लगाना है। फॉर एग्जाम्पल इक्कीस हज़ार आठ सौ का हाई बनाया, चार सौ पॉइंट नीचे आया, इक्कीस चार सौ आया, मेरा पैसा वहाँ लग जाएगा।
हम्म, वहाँ डाल दे।
और दो दो परसेंट फॉल पर और एग्रेसिव ट्रेडर तो एक एक परसेंट फॉल पे ही लगा लीजिए,
अच्छा, लेकिन दो दो परसेंट is best.
दो दो परसेंट रीजनेबल है, क्यों, क्योंकि रनिंग करेक्शन होते हैं, जब भी किसी आपको हाई से दो परसेंट का करेक्शन मिले, मेरी एंट्री हो गई।
ठीक है,
अब दो परसेंट में दो पाँच पंद्रह पचास पॉइंट आप निफ्टी के ऊपर नीचे खुद देख लीजिए, बट अदरवाइज जैसे चार सौ चार सौ पॉइंट निफ्टी घटता है किसी लेवल से, वहाँ से आप पैसा डालना चाहिए।
हम्म,
इक्कीस आठ सौ से इक्कीस चार सौ आया, थोड़ा डाल दिया, इक्कीस हज़ार थोड़ा और डाल दिया, बीस छः सौ आया, थोड़ा और डाल दिया, इस तरह से आप डाल दीजिए।
हम्म,
तो आपकी क्या है, हर एक कमजोरी पर आपका पैसा लग जाएगा, ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी, पाँच छः इंस्टॉलमेंट से ज़्यादा की जरूरत नहीं पड़ेगी, इससे ज़्यादा आएगा नहीं नीचे, इसलिए चिंता न करें, ये आपके लिए है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
अब ये तो हो गई बात उन लोगों के लिए जिनको टाइमिंग भी करनी है। हाँ। एक बात वो हो गई जिन लोगों के लिए कम रिस्क वाले पैसे लगाने। कुछ कुछ इन्वेस्टर्स ऐसे भी है कि हम तो रिस्क लेना चाहते हैं और फंड में रिस्क नहीं लेंगे तो कहाँ लेंगे?
कहाँ लेंगे?
डायरेक्ट इक्विटी में ज़रूरत से ज़्यादा रिस्क है तो हम इक्विटी फंड में जहाँ पैसा लगाना है वहाँ थोड़े से हम ज़्यादा पैसा लगाना चाहते हैं। उनके लिए सेक्टोरल इंडेक्स, पर्टिकुलर सेक्टर में निवेश करने वाले, एक पर्टिकुलर सेक्टर में जिन जिन funds में निवेश लगाया जाता है हाँ। वो खरीद सकते हैं। और उसके लिए तीन सेक्टर हैं, आईटी, फार्मा और सरकारी कंपनियां।
अच्छा। अच्छा।
इन तीन के जो आपको सेक्टोरल फंड मिलते हैं, कई सारे Mutual Fund हैं जिनके पास ये funds हैं, आईटी, फार्मा और सरकारी कंपनियां, इनमें आप SIP कर लीजिए।
ठीक है, ठीक है सर।
तो हाँ, सो अगर आपको एग्रेसिवली जाना है तो यह सेक्टोरल फंड, पैसिव जाना है तो आपके लिए equity plus debt, moderate equity के फ्लेक्सी कैप या डाइवर्सिफाइड फंड।
आप हाँ
क्लियर?
ओके सर, आपने ये तो एक ब्रॉडली समझा दिया क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, क्या क्या तरीके, लेकिन सर हर निवेशक की ज़रूरत भी अलग अलग होती है, तो कौन कौन से अलग अलग funds हैं सर जिनमें से चुन सकते हैं या उनको देखना चाहिए?
बिल्कुल है। देखिए, जो चुनने के लिए पहला तो मैंने बताया फ्लेक्सी कैप फंड है, दूसरा मल्टी कैप फंड है जिसमें अलग अलग तरीके से फंड होते हैं, वो चुन सकते हैं।
फ्लेक्सी कैप, हाँ। ठीक है,
मल्टी एसेट एलोकेशन फंड है, ये भी आपके लिए इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छे हो सकते हैं। उसके अलावा बैलेंस एडवांटेज फंड है, मल्टी एसेट एलोकेशन फंड के बाद बैलेंस एडवांटेज फंड है, एग्रेसिव हाइब्रिड फंड है, वैल्यू एंड कॉन्ट्रा फंड। ये मैंने टोटल फंड आपके लिए छह तरीके के फंड चुने जो आपको इस साल पैसा लगाना है इनमें।
ठीक है, ठीक है। चलिए तो अब एक एक करके ये जो छह funds हैं इनके बारे में समझते हैं और आपके लिए कैसे फायदेमंद हो सकता है वो जानते हैं। Sir flexi cap equity fund आपने थोड़ा आइडिया दे दिया, लेकिन जरा थोड़ा समझा दीजिए।
बिल्कुल सिंपल, फ्लेक्सी कैप का मतलब है कि large cap, mid cap, small cap, इनमें तीनों में निवेश होता है और कम से कम पैंसठ परसेंट इस, इसका इन्वेस्टमेंट इक्विटी में रहेगा, बाकी हंड्रेड परसेंट भी इक्विटी में जा सकते हैं और थोड़ा बहुत डेट भी कर सकते हैं, लेकिन डेट पैंतीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होगा फिक्स इनकम।
ठीक है,
इसकी सबसे बड़ी खूबी और खासियत ये कि आपको दिमाग नहीं लगाना, आपके ब्याह पे फंड मैनेजर दिमाग लगाएगा। फंड मैनेजर डिसाइड करेगा कि इस वक्त मुझे कितना लार्ज कैप लेना है, कितना मिड कैप लेना है, पूरा हंड्रेड परसेंट लार्ज कैप में चले जाऊं, हंड्रेड परसेंट स्मॉल कैप में चले जाऊं, ये आज़ादी फंड मैनेजर को। इसका बड़ा फायदा क्या है, तीनों ही कैटेगरी के डाइवर्सिफिकेशन का फायदा मिल जाता है आपको। लार्ज कैप भी मिलेंगे, स्मॉल कैप भी मिलेंगे, मिड कैप भी मिलेंगे। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपको जो देखनी है वो फंड मैनेजर की काबिलियत, उसका ट्रैक रिकॉर्ड, क्योंकि अल्टीमेटली फंड मैनेजर की टाइमिंग और स्टॉक चुनने की उसकी कैपेसिटी, वो फंड के कई सारे फ्लेक्सी के फंड ऐसे मिलेंगे जिसमें दो फंड के बीच में अलग अलग फंड हाउस में रिटर्न 10 से 15 परसेंट अलग मिलेगा।
करेक्ट,
कोई फंड 15 परसेंट आउट परफॉर्म करता हुआ दिखेगा और किसी का 45 परसेंट रिटर्न आ रहा है, किसी का 30 ही आ रहा है। इसलिए ये बहुत जरूरी है। इस वक्त जो सबसे बड़ी चर्चा मार्केट में चल रही है और जो कश्मकश है, large cap versus mid cap and small cap.
सब फंड मैनेजर को बात करने में बड़ा मजा आता है।
सही बात,
लार्ज कैप में पैसा लगाओ ये सस्ते हैं, मिड कैप स्मॉल कैप में अनाप शनाप वैल्यूएशन हो गया, और हमारे रिटेल इन्वेस्टर सोचता है मैं क्या करूं, मुझे तो समझता नहीं है।
कितनी तेजी,
<laughs> तो ऐसे कश्मकश में ये फंड सबसे बेस्ट है।
परफेक्ट,
फंड मैनेजर को दिमाग लगाने दो, उसको फीस भी तो आप इसलिए दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं, है ना।
सही बात है, सही बात,
सो उसको बोलो तू ही दिमाग लगा भाई, तो हम मैं तो पैसा दे देता हूँ। तो 2024 में ये है फंड जिनमें आपको SIP करनी है। और मेरे जो तीन पसंदीदा फ्लेक्सी फ्लेक्सी कैप फंड है, number one Parag Parikh, one of the best fund, सदाबहार फंड है, मतलब इसमें लगाना ही लगाना है आपको।
return भी जबरदस्त,
आप पिछले तीन साल के सालाना रिटर्न नहीं है, उनतीस परसेंट एक तीनों मिला के नहीं है, सालाना रिटर्न है।
ठीक है।
H D F C flexi cap छत्तीस परसेंट रिटर्न दिया है और जे एम फ्लेक्सी कैप फंड, ये तीन फंड है जिनमें आप इस क्रम में लगा सकते हैं। ये आपके
चलिए सर, ये बात तो हो गई <clears throat> फ्लेक्सी कैप की, लेकिन अब मल्टी कैप इक्विटी फंड पे आते हैं। मल्टी कैप मतलब मल्टीपल,
बिल्कुल बहुत नाम से ही आसान है, बढ़िया काम है कि पता चले। मल्टी कैप मतलब अलग अलग तरीके कैपिटल मार्केट कैप वाली कंपनियां, large cap, mid cap, small cap, तीनों में 25-25 परसेंट निवेश करना जरूरी है मिनिमम, यानी कि मिनिमम इस फंड का 75 परसेंट तो इक्विटी में रहेगा ही रहेगा।
ओके,
बाकी 25 परसेंट या तो डेट में रह सकता है या मनी मार्केट में रह सकता है, या फंड मैनेजर अपनी मर्जी से जिस किसी में भी बढ़ाना है, उसको लगता है पचास परसेंट में लार्ज कैप में रखूँगा वो कर सकता है, पचास परसेंट मिड कैप में रखूँगा। तो ये यहाँ पे भी सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, आपको डाइवर्सिफिकेशन मिल जाता है तीनों कैटेगरी में।
करेक्ट,
लेकिन इसमें आ, मतलब जो 25 परसेंट की लिमिट है कि मिनिमम आपका 25 परसेंट होना चाहिए मिड कैप में, मिनिमम 25 परसेंट लार्ज कैप में, मिनिमम 25 परसेंट स्मॉल कैप में, इसमें फंड मैनेजर को छूट नहीं है।
हाँ,
25-25 तो आपको रखना ही पड़ेगा, 25 परसेंट की लिमिट आप कम नहीं कर सकते।
अच्छा। अच्छा,
हंड्रेड परसेंट पैसा है, सौ रुपये आपके फंड में है, पच्चीस पच्चीस तीनों में डाल दीजिए, बाकी पच्चीस में आपकी जो मर्जी आए करिए, वो दूसरी इक्विटी में डालना है, डेट फंड में डालना है, ये आपके लिए। तो ये इसमें फंड मैनेजर के पास ज़्यादा चॉइस नहीं है कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ, ये इसलिए फ्लेक्स वो भी मैं आपको समझाऊंगा कि क्यों फ़र्क है।
इसीलिए ये फ्लेक्सी कैप से डिफरेंट है थोड़ा।
पहले मैं बता दूं कौन से फंड पसंद है मुझे इसमें। इसमें मैंने दो ही फंड चुने हैं, एक है Nippon India multi cap fund जिसने तीन साल में 45 परसेंट के आसपास के रिटर्न दिए, और ICICI Pru multi cap fund जिसने 30 परसेंट के रिटर्न दिए। तो ये दो फंड है जिनकी साइज भी अच्छी है और ट्रैक रिकॉर्ड भी अच्छा है।
तो सर अब ये जो अंतर है, क्या यही अंतर है या कुछ और भी है फ्लेक्सी कैप और मल्टी कैप?
थोड़ा सा अंतर समझना जरूरी था कि आपको ये आइडिया लग जाना चाहिए कि आप मुझ आपको फ्लेक्सी कैप लेना है या मल्टी कैप फंड लेना है।
एग्जैक्टली,
फ्लेक्सी कैप फंड में मिनिमम पैंसठ परसेंट इक्विटी में होता है जो हंड्रेड परसेंट तक जा सकता है। मल्टी कैप में मिनिमम पचहत्तर परसेंट होगा, क्योंकि तीनों कैटेगरी में पच्चीस पच्चीस परसेंट उनको रखना होता है, इसलिए मिनिमम पचहत्तर परसेंट उनका इक्विटी में होगा।
ठीक है,
अब मल्टी कैप में तीनों कैटेगरी में पच्चीस पच्चीस परसेंट रखना जरूरी है, हाँ। फ्लेक्सी कैप में कोई जरूरी नहीं है। अगर फंड मैनेजर को लगता है मैं हंड्रेड परसेंट में पूरा लार्ज कैप में जाऊंगा, हंड्रेड परसेंट मिड कैप में जाऊंगा, उसकी मर्जी है।
ठीक है,
सो कैप वाइज कैप नहीं है, है ना, वैसा समझिए, ठीक है।
करेक्ट,
फ्लेक्सी कैप में फंड मैनेजर को पूरी आज़ादी है, यहाँ पर थोड़ी आज़ादी कम है मल्टी कैप में। और फ्लेक्सी कैप के मुकाबले में इसीलिए मल्टी कैप में थोड़ी सी रिस्क ज़्यादा है, फ्लेक्सी कैप में कम है। फ्लेक्सी कैप में क्या है, फंड मैनेजर जल्दी से इधर से उधर हो जाता है। मल्टी कैप में अगर बहुत ज़्यादा समझो कि आपको स्मॉल कैप बहुत अनाप शनाप महंगे भी लग रहे हैं, हाँ। फिर भी पच्चीस परसेंट तो आपको रखने ही पड़ेंगे, है ना। सो इसलिए फ्लेक्सी कैप कम रिस्की है। फ्लेक्सी कैप और मल्टी कैप में सबसे बड़ा जो फ़र्क है वो ये कि आपका फंड मैनेजर बहुत बढ़िया होगा तो फ्लेक्सी कैप में पैसा बना के देगा, और फंड मैनेजर का कॉल बाजार पे गलत गया तो आपके पैसे कम बनेंगे। ये है।
हम्म ठीक है, चलिए, तो रिस्क के हिसाब से ये डिफरेंस भी बैठता है फ्लेक्सी कैप और मल्टी कैप। अच्छा sir, multi asset allocation fund, ये तीसरा फंड आपने इसका जिक्र किया, ये क्या होता है?
जैसे मल्टी में तो मतलब एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा क्या एसेट, यानी कि अलग अलग एसेट क्लास, अलोकेशन यानी कि अलग अलग एसेट्स में पैसा लगाने वाला फंड।
हम्म एसेट है,
अब अलग अलग एसेट्स क्या होती है वो मैं आपको समझा दूँ। पहले तो इन्हें इन्हीं फंड को हाइब्रिड फंड भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें एक से ज़्यादा जनरली आमतौर पर इक्विटी फंड इक्विटी में पैसा डाल रहे हैं। कुछ कुछ इक्विटी फंड कैसे होंगे, इक्विटी प्लस डेट में पैसा डालते हैं फिक्स इनकम में। ये मल्टी एसेट क्लास है, इनमें मिनिमम तीन एसेट क्लास में तो पैसा होगा ही होगा।
अच्छा,
अब वो तीसरी कौन सी हो सकती है वो मैं बताता हूँ आपको। और हर एसेट क्लास में कम से कम दस परसेंट पैसा लगाएंगे मिनिमम, ठीक है।
मिनिमम,
इक्विटी, डेट, ये तो जनरली होता ही है।
हाँ।
तीसरा या तो गोल्ड हो सकता है, ये गोल्ड में भी पैसा लगाते हैं, ये रीट हो सकता है, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, या इनविट हो सकता है।
करेक्ट, ये रीट्स, हाँ।
तो ये पांच एसेट क्लास में से कोई भी तीन पकड़ के ये उसमें पैसा लगाता है, तीन से ज़्यादा भी लगा सकते हैं।
ठीक,
अब इसमें भी पैंसठ परसेंट पैसा तो इक्विटी में लगाना जरूरी है, और इसलिए जरूरी है क्योंकि इन पे भी टैक्स जो लगता है ना, हाँ। वो इक्विटी फंड की तरह ही लगता है। फ्लेक्सी कैप, मल्टी कैप तो खैर इक्विटी फंड है ही, वहाँ तो इक्विटी की तरह ही टैक्स लगता है। इनमें भी टैक्स जो लगता है वो इक्विटी की तरह लगता है, तो ताकि आपको long term short term tax capital gain tax का बेनिफिट मिल जाता है। और वो तभी मिलता है, किसी भी इक्विटी फंड में एक नियम ध्यान में रखिए, हाँ। अगर उसमें पैंसठ परसेंट से कम इक्विटी में एक्सपोजर है हाँ। तो वो बेनिफिट लॉन्ग टर्म वाला नहीं मिलता है। इसलिए जो भी ये फंड बनते हैं वो इस तरीके से बनते हैं कि पैंसठ परसेंट पैसा तो इक्विटी में जाएगा ही, बाकी पैंतीस परसेंट पैसा जो बचा है वो अलग एसेट क्लास में जाएगा। वो डेट में भी हो सकता है, गोल्ड में हो सकता है, इनविट्स और रीट्स में हो सकता है। इसमें सबसे बड़ा फायदा क्या है, जैसे फ्लेक्सी कैप और मल्टी कैप फंड में आपको इक्विटी में ही अलग अलग डाइवर्सिफिकेशन मिलता है, अलग अलग मार्केट कैप के लिहाज से। हाँ। इसमें डाइवर्सिफिकेशन मिलता है अलग अलग एसेट्स का, कि आपके पास फिक्स इनकम भी है, कभी समझो इक्विटी नहीं चल रही डेट में पैसा बन रहा है, कभी गोल्ड में पैसा बन रहा है, सो वो आपको अलग अलग एसेट क्लास का, और ये इनके मुकाबले में और भी कम रिस्की है, क्योंकि यहाँ पर आपको एसेट्स के हिसाब से अलग अलग निवेश की कैटेगरी के हिसाब से आपको डाइवर्सिफिकेशन मिलता है।
अच्छा,
और यहाँ पे जो मेरे पसंद के दो फंड है मल्टी एसेट एलोकेशन फंड में, वो है ICICI Pru multi asset allocation fund अट्ठाईस हज़ार करोड़ का एयूएम है, और quant asset quant multi asset, ये दो फंड है जिनमें आप यहाँ पर पैसा लगा सकते हैं।
वेरी वेल सर। चलिए, हमने मल्टी एसेट एलोकेशन फंड समझ लिया। अच्छा सर, अब ये जो चौथा आपने बताया बैलेंस्ड एडवांटेज फंड, ये क्या है, कैसे समझें, किसके लिए बेनिफिशियल है?
नाम में पता चल जाता है बैलेंस, और बैलेंस किसमें बनाना है? इक्विटी और फिक्स इनकम में। आमतौर पर हिंदुस्तान के लोग कैसे हैं, ज़्यादातर या तो ज़्यादातर लोग तो सब फिक्स इनकम एफडी में लगाएंगे, बैंक में रखेंगे, है ना।
एफडी में टेंशन नहीं लेनी है।
वो बोले इधर मैं ऐसा दिमाग नहीं लगाना ऐसा, मेरा फिक्स मेरा कम नहीं हो रहा है ना। अब कितना बढ़ रहा है वो दिमाग नहीं लगाते, लेकिन कम नहीं हो रहा। सो बैलेंस एडवांटेज फंड का मतलब क्या है कि एक बैलेंस बना के चलने वाला फंड, और बैलेंस किसमें बनाता है? इक्विटी और डेट दोनों के बीच में।
ओ
इसमें इक्विटी भी है और फिक्स इनकम भी है।
फिक्स इनकम
अब इसमें क्या है, मिनिमम तीस परसेंट इक्विटी होगी जो मैक्सिमम अस्सी परसेंट तक जा सकती है, हाँ, एटी परसेंट, और बाकी पैसा फिक्स इनकम में डेट में लगाया जाता है, ठीक है।
एटी परसेंट
अब इसमें ये फ़ायदा कि इक्विटी और डेट का लोकेशन आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फंड मैनेजर क्या करता है बैलेंस एडवांटेज फंड में, अगर आपका मार्केट सस्ता है तो इक्विटी में धीरे धीरे पैसा बढ़ाते जाएंगे, और आजकल के हिसाब से जैसे मार्केट बड़ा बढ़ा हुआ है तो वो पैसा डेट में बढ़ाते जाएंगे।
अच्छा, डेट में बढ़ाएंगे।
तो डेट से इक्विटी में वो जो रेशियो है कि कितना इक्विटी में होना चाहिए फंड का, कितना डेट में होना चाहिए, वो फंड मैनेजर अपने दिमाग से कम ज़्यादा करता रहता है, है ना।
हम्म
लेकिन इसमें भी पैसे जो टैक्स लगता है वो इक्विटी फंड की तरह ही लगता है, ताकि आपको टैक्स का बेनिफिट मिल जाए।
हम्म बेनिफिट मिले।
डेट फंड में टैक्स का बेनिफिट नहीं मिलता है। अब सबसे बड़ी चीज़, दो जगह ये बड़ा काम आते हैं ये फंड।
अच्छा,
पहला तो ये कि अगर बाज़ार में उतार चढ़ाव ज़्यादा है तो फिर ये फंड बड़ा काम आता है, क्योंकि जब बाज़ार ख़राब हो रहा हो इक्विटी एक्सपोजर कम कर लो, डेट में डाल लो, एक तो ये।
हम्म
दूसरा ये कि कभी-कभी अगर डेट मार्केट में बढ़िया तेज़ी होने वाली हो, और आमतौर पर इक्विटी मार्केट की और डेट मार्केट की तेज़ी अलग-अलग चलती है, क्योंकि ब्याज दरें लोएस्ट लेवल पे होगी तो इक्विटी मार्केट चढ़ेगा, ब्याज दरें हाईएस्ट लेवल पर होगी तो फिर वो वाले, तो अगर ब्याज दरें नीचे आनी है तो डेट मार्केट को फ़ायदा होगा।
अलग अलग चल भागेगा,
तो अभी जो सिचुएशन है, ब्याज दरें हाईएस्ट लेवल पे है, नीचे आने की तैयारी है तो डेट में भी पैसा बन जाएगा। अगर इक्विटी आपके हाईएस्ट लेवल पे चल रहे हैं तो थो, थोड़ा डर रहता है। तो बैलेंस एडवांटेज फंड का सबसे बड़ा फायदा क्या है, ये बैलेंस बना लेते हैं दोनों के बीच में। और ऐसे में आपके लिए एच डी एफ सी का एक ही मेरे को इसमें फंड जो पसंद है, H D F C balance advantage fund, शानदार बेहतरीन। मतलब इस फंड की साइज देखिए सत्तर हज़ार करोड़ के आसपास की है, बेस्ट फंड है और इसमें दिमाग लगाने की आपको ज़रूरत है नहीं।
बहुत बड़ा। हाँ चलिए ठीक है, ये भी हमने समझ लिया। अच्छा सर, अग्रेसिव हाइब्रिड फंड, मतलब नाम से ही लग रहा है कि कुछ बिल्कुल क्रांतिकारी टाइप का फंड होगा ये।
<laughs> नाम एग्रेसिव है, बाकी ज़्यादा इतना एग्रेसिव है नहीं। इक्विटी और डेट का मिक्स है, पैंसठ परसेंट इक्विटी, पैंतीस परसेंट डेट है।
अच्छा, हाँ
आ, सिंपल सा है। इक्विटी फंड की तरह इसमें भी टैक्सेशन मिलता है। मैंने सारे फंड इस तरह से चुने हैं जिसमें आपको टैक्स का बेनिफिट मिले, क्योंकि आप एक साल तीन साल अगर लगा कर रखें तो पता चला कि नहीं तो टैक्स में ही आपके रिटर्न चले गए।
एग्जैक्टली,
तो टैक्स के बेनिफिट के हिसाब से चुना है। जिनकी एवरेज रिस्क लेने की कैपेसिटी, बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेनी इसमें, मिनिमम रिस्क ही है। इसमें आपको एग्रेसिव हाइब्रिड फंड में पैसा लगा सकते हैं। बेसिकली डेट और इक्विटी में मिक्स लगा रहे हैं। खाली बैलेंस एडवांटेज फंड थोड़ा ज़्यादा एग्रेसिवली मैनेज किया जाता है, ये आराम से पैसिवली मैनेज किया जाता है। ICICI Pru equity and debt एक ये फंड है, डीएसपी इक्विटी एंड बॉन्ड ये दूसरा फंड है।
J M aggressive hybrid fund, ये तीसरा फंड। इन तीन फंड को आप चूज़ कर सकते हैं इसमें।
Okay, and last but not the least sir, value and contra fund, sir इसके बारे में बताइए, एक है, दो है, अलग है, क्या है क्या ये?
दोनों अलग अलग तरह के हैं, लेकिन जनरली इनको साथ में माना जाता है। वैल्यू फंड और जिन, जिनमें वैल्यू वही कॉन्ट्रा माने जाते हैं, जिनमें कॉन्ट्रा वही वैल्यू माने जाते हैं। बड़ा हाँ। बारीक सा फर्क है, मैं पहले समझाता हूँ। हाँ। पहले वैल्यू फंड बता दूँ। वैल्यू फंड में भी सेम इक्विटी में पैंसठ परसेंट मिनिमम पैसा रहेगा। इन ये फंड उन शेयरों में पैसा लगा जाता लगाता है जिनकी वैल्यू बहुत है, लेकिन आज अभी मार्केट ने उसकी वैल्यू को समझा नहीं है या अंडर वैल्यू करके रखा है। कई बार हम बोलते हैं ना, जैसे होल्डिंग कंपनियां हैं और वो वैल्यू बहुत वैल्यू अनलॉकिंग होगी, तो जो कंपनियां वैल्यू अनलॉकिंग करने वाली है उसके पहले अगर उनको फंड को लगता है कि इसमें वैल्यू है तो वो उसमें निवेश करते हैं।
हाँ,
लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, रिस्क थोड़ी सी ज़्यादा है और लॉन्ग टर्म के लिए करना पड़ता है। अच्छा। क्योंकि वैल्यू तो है लेकिन वैल्यू वो निकल कर बाहर कब आएगी वो पता नहीं, वो लंबा समय लग जाता है।
वो नहीं पता है।
तो इसमें वैल्यू इन्वेस्टिंग में ज़्यादातर फंड मैनेजर क्या देखते हैं, पहले चीज़ तो ये कि कंपनी के फंडामेंटल बहुत अच्छे होने चाहिए और दूसरा ये कि उनका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कितना है दूसरी कंपनियों के मुकाबले में। अगर ये दोनों चीज़ें फिट है तो फिर उनकी कैलकुलेशन में ये बैठ जाता है कि चलो वैल्यू इन्वेस्टिंग के बेसिस पे हम वैल्यू फंड में पैसा लगा सकते हैं। तो ये ये आ, सीधी सीधी बात है जिसको आम भाषा में है ना, रुपए का माल पचास पैसे में, पचहत्तर पैसे में, चवन्नी में मिल रहा है क्या, है ना, वो वो देख के फंड मैनेजर शेयर खरीदता है।
करेक्ट।
दो फंड है जिसमें आप सोच सकते हैं, आदित्य बिरला सन लाइफ का A B S L pure value ये एक फंड है और निप्पॉन इंडिया वैल्यू फंड है, यहाँ पर दो जगह लगा सकते हैं आप पैसा।
ओके, और sir contra fund?
Contra fund, contra जैसा नाम है कि आप मतलब दुनिया के विपरीत चलो, कॉन्ट्राडिक्टरी है ना, जो सब सोचते हैं उसके अलग।
कॉन्ट्राडिक्टरी।
कुछ कुछ शेयर ऐसे हैं जो आजकल चलते हैं। फॉर एग्जांपल पिछले साल आईटी, फार्मा, मेटल कॉन्ट्रा हो गए। कैसे? किसी को आईटी नहीं लेना, किसी को फार्मा नहीं लेना, मेटल का भी ऐसा कि यार ये तो सब खराब है खराब है।
नहीं बस मेटल का भी पता नहीं था।
लेकिन कुछ कुछ फंड मैनेजर्स ऐसे होते हैं वो ये सोचते हैं कि यार जब सब खराब बोल रहे हैं तभी तो भाव अच्छे होते हैं, अभी भली खराब है कभी तो अच्छे होंगे, तो वो कॉन्ट्रा बेट लेते हैं सबके आम धारणा के विपरीत।
करेक्ट।
रिपोर्ट्स आप देखोगे सबके डाउनग्रेड आएंगे, टारगेट नीचे करके आएंगे, लेकिन फंड मैनेजर सोचता है मैं तो इसी वक्त लूंगा, तो ये लेते हैं। यहाँ पे भी रिस्क बहुत ज़्यादा है क्योंकि आप बाजार के ट्रेंड के विपरीत चल रहे हो और रिस्क एक तो नीचे जाने की है, दूसरे रिस्क ज़्यादा लंबे समय तक इन्वेस्टेड रहना पड़ सकता है। जरूरी नहीं कि आपने लिया तीन महीने में पैसा बन जाए, एक साल में बन जाए, तीन साल पाँच साल ये इंतजार करवा सकता है। इसलिए कॉन्ट्रा फंड है और कॉन्ट्रा फंड में मैंने एक ही चुना है, बहुत बढ़िया फंड है ये एस बी आई कॉन्ट्रा फंड, जिसमें यहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं तीन साल के रिटर्न पैंतालीस परसेंट के इसमें।
हम्म, ठीक है, चलिए तो हमने ये सारे फंड समझ लिए, लेकिन सर अब आखिर में आपसे जानना चाहेंगे large cap, mid cap, small cap, तीनों स्पेस बाजिंग है, आपको कौन सा फंड पसंद?
देखिए ये ये जो रिकमेंडेशन वाले funds हैं मैंने वो सारे आपको बता दिए।
ठीक है,
अब कई बार लोग ये सोचते हैं कि भाई अलग अलग कैटेगरी में मुझे अगर लगाना ही है तो सिंपल सी चीज़ें लार्ज के फंड सोचने की जरूरत नहीं, टॉप हंड्रेड शेयरों में ये पैसा लगाते हैं और मतलब ब्लूएस्ट ऑफ ब्लू चिप जो सबसे कम रिस्की फंड होते हैं।
ठीक है,
और अगर आपको लाइफ में कुछ नहीं करना है, स्ट्रेस नहीं लेना, निफ्टी Sensex के बाहर अगर अच्छे शेयर आपको चाहिए लार्ज के फंड में लगा लीजिए।
Nippon India large cap fund, H D F C top hundred और I C I C blue chip. मतलब ये निफ्टी के सब्सटीट्यूट समझ लीजिए एक तरह से, Sensex के सब्सटीट्यूट समझ लीजिए और इनमें लगा लीजिए और उनसे थोड़ा सा बेहतर रिटर्न देंगे आप।
हम्म। अच्छा। ओके।
तो ये क्लियर कट है, ये फंड आपके लिए शांति है। जिनको मिड कैप funds में पैसा लगाना है मैं उसके लिए भी लेके आया हूँ।
अच्छा।
हाँ बिल्कुल, ताकि मैंने मेरी पसंद के आपको बता दी, फिर आपको जो पसंद आए वो लगा लीजिए।
ठीक है।
Mid cap fund, H D F C mid cap fund, H D F C mid cap opportunity fund है जिसका पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा का ए यू एम है, ये बहुत बढ़िया है।
हम्म।
निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड है और तीसरा है Tata mid cap growth fund. ये तीनों ही फंड बढ़िया है, आप यहाँ पर पैसा लगा सकते हैं।
हम्म।
लार्ज कैप में पैसा लगा रहे हैं, एक से तीन साल का व्यू रखिए।
ठीक है।
मिड कैप्स में पैसा लगा रहे हैं, तीन से पाँच साल का व्यू रखिए। और तीसरी कैटेगरी जो स्मॉल कैप फंड की है, यहाँ पाँच से कम से कम सात आठ साल का व्यू लेकर चलना है अगर आपको इन्वेस्ट करना है। और स्मॉल कैप फंड जो आपको बढ़िया मुझे नज़र आते हैं, इनमें Invesco India small cap fund number one पे रखूँगा, Franklin India smaller companies number two, Quant small cap fund number three.
ठीक है।
इन तीन तरह के ये ये आपके पसंद के। तो अब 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 आपको ये देखना है, आपको अपने हिसाब से अब चूज़ कर लीजिए कि आपको क्या है। मेरे हिसाब से जाएंगे फ्लेक्सी कैप लीजिए और दूसरा डेट और इक्विटी का मिक्स ले लीजिए। डेट और इक्विटी का मिक्स लेने का क्या तरीका है, बैलेंस एडवांटेज फंड या हाइब्रिड फंड ले लीजिए, ठीक है।
हम्म।
और जिनको कंजर्वेटिव जाना है आप मल्टी एसेट एलोकेशन फंड में चले जाइए, जिसमें आपको इक्विटी, डेट, गोल्ड, इन्वेस्ट सब मिल जाएंगे।
ठीक है। सबका फायदा।
सो, बस आप थोड़ा सा, मैंने फंड सारे आपको दे दिए, कैटेगरी सारी दे दी, अब थोड़ा सा आपको इंडिविजुअली अपने हिसाब से सोचना है।
हम्म। चलिए, तो अब किसी की शिकायत नहीं होगी कि अनिल जी बोलते हैं कि आप funds में पैसा लगाइए और आपको पता नहीं है कि कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है, क्योंकि ये शो है ये आपके लिए पूरा आप एक सार बता चुका है कि आपको mutual funds में कहाँ, कब, कैसे, कितना पैसा लगाना है। एंड ऑफ कोर्स आप इसको रिपीट भी देख सकते हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाइए और वहां पर आप आराम से अपनी स्पेस पर, अपनी स्पीड पर देख सकते हैं। Thank you so much sir हमारे साथ जुड़ने के लिए और इतने बेहतरीन तरीके से बताने के लिए कि funds में इस साल क्या कुछ करना है। तो हमारी खास पेशकश में इतना ही। बने रहिए Zee Business के साथ। ब्रेक के उस पार भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।